जय हिंद दोस्तों, आइए आज की वीडियो में हम लूसेंट की शुरुआत करते हैं, जिसमें हम विज्ञान को देखेंगे, general science. लूसेंट में पहला चैप्टर है मात्रक, तो हम मात्रकों को देखेंगे। हम जितने मात्रक बताएं आप उतने मात्रक केवल कंप्लीट कीजिए, पूरे के पूरे उत्तर प्रदेश पुलिस में फंसेंगे। तो हम देखेंगे मात्रक दो प्रकार के होते हैं, मूल मात्रक और व्युत्पन्न मात्रक। मूल मात्रक वे होते हैं जिनको मान लिया जाता है, और व्युत्पन्न मात्रक वे होते हैं जिनको मूल मात्रकों की सहायता से निकाला जाता है। तो मूल मात्रक जैसे हमारे मूल लंबाई के मूल मात्रक को मीटर, मीटर को मूल मात्रक के रूप में स्वीकार किया गया, द्रव्यमान को किलोग्राम, समय को सेकंड, और ताप का मात्रक केल्विन है, केल्विन ये मूल मात्रक है। विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है, एम्पियर, और ज्योति तीव्रता का मात्रक कैंडेला है, कैंडेला। और पदार्थ की मात्रा का मात्रक जो होता है उसे मोल में मापते हैं। तो ये है हमारे मूल मात्रक, लंबाई, द्रव्यमान, समय, ताप, विद्युत धारा, ज्योति तीव्रता और पदार्थ की मात्रा। अब व्युत्पन्न मात्रक वे होते हैं जिन्हें इन मूल मात्रकों की सहायता से ही निकाला जाता है। जैसे अगर हमने वेग, वेग अर्थात वेलोसिटी का मा-, मात्रक निकालना चाहें तो वेलोसिटी की परिभाषा होती है प्रति सेकंड में चली गई दूरी। अगर कोई वस्तु गतिमान है तो वो प्रति सेकंड कितनी दूरी तय कर रही है, अर्थात दूरी बटे समय। तो बस यही होगा। दूरी का मात्रक हमने यहाँ पे देखा, मूल मात्रक है मीटर, मीटर, समय का मात्रक है सेकंड, सेकंड, तो मीटर पर सेकंड हमारा वेग का मात्रक हो गया। त्वरण, त्वरण का मात्रक निकालेंगे, त्वरण का मात्रक होता है metre per second square, metre per second square. वेग परिवर्तन की दर क्या कहलाती है? त्वरण कहलाती है। तो D V upon D T. तो हमें पता है वेग की मात्रा क्या है, मीटर पर सेकंड, और नीचे समय है तो सेकंड का स्क्वायर हो गया, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। ये मूल मात्रक है मीटर, सेकंड भी मूल मात्रक है, तो ये व्युत्पन्न मात्रक हो गया। अब बल का मात्रक क्या होता है? बल का मात्रक न्यूटन होता है, बल का मात्रक न्यूटन है। अगर आप प्रतिरोध का मात्रक देखेंगे, प्रतिरोध का मात्रक होता है ओम, ओम जो होता है प्रतिरोध का मात्रक होता है। और वोल्टेज जिसे विभव कहते हैं, विभव का मात्रक होता है वोल्ट, वोल्ट विभव का मात्रक होता है। और आवेश का मात्रक होता है कूलाम, आवेश का मात्रक कूलाम होता है। और संधारित्र जो होता है, धारिता जिसे बोलते हैं, संधारित्र की धारिता, इसका मात्रक होता है फैरड, फैरड। ऊर्जा का मात्रक होता है जूल। अब देखते हैं शक्ति का मात्रक होता है वाट, ऊर्जा का मात्रक हम बता चुके हैं जूल होता है।
बल का मात्रक न्यूटन होता है। और इसका दूसरा मात्रक भी हम देख सकते हैं, बल हमें पता है न्यूटन के नियम से द्रव्यमान गुणा त्वरण होता है, और द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम, त्वरण का मात्रक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो ये बल का मात्रक ये भी होता है किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। और वेग का मात्रक होता है चली गई दूरी मीटर प्रति सेकंड में। त्वरण होता है वेग परिवर्तन की दर मीटर पर सेकंड स्क्वायर। प्रतिरोध होता है, इसका मात्रक होता है ओम। धारा का मात्रक होता है एम्पियर, हमने ये बताया था, ये मूल मात्रक भी है। विभव का मात्रक होता है वोल्ट, वोल्ट में इसे नापते हैं विभव का मात्रक। आवेश का मात्रक कूलाम। संधारित्र की धारिता का मात्रक होता है फैरड। प्रेरकत्व का मात्रक हेनरी। और कार्य का मात्रक भी जूल होता है। प्रकाश वर्ष जो होता है, प्रकाश वर्ष भी दूरी का मात्रक होता है। एक प्रकाश वर्ष आपको पता है, एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है प्रकाश के द्वारा एक साल में, मतलब एक वर्ष में प्रकाश के द्वारा चली गई दूरी को कहते हैं प्रकाश वर्ष। इसका मान निकालने के लिए आपको वेलोसिटी ऑफ लाइट पता है, तीन दशमलव जीरो गुणे दस की पावर आठ गुणा, अगर एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, एक दिन में चौबीस घंटे, एक घंटे में साठ मिनट होते हैं और साठ मिनट में साठ सेकंड होते हैं। तो तीन दशमलव जीरो गुणा दस पे घात आठ मीटर पर सेकंड गुणा तीन सौ पैंसठ गुणा चौबीस गुणा साठ गुणा साठ करेंगे तो आपको एक प्रकाश वर्ष की वैल्यू मिल जाएगी। तो एक प्रकाश वर्ष में प्रकाश के द्वारा चली गई दूरी होती है नौ दशमलव चार छः गुणे दस पे घात पंद्रह मीटर। अब हम आपको दो मात्रक और बताते हैं जो यूपी पुलिस में पूछे जाते हैं। पहला मात्रक है समतल कोण। समतल कोण जो होता है इसका मात्रक होता है रेडियन, और दूसरा होता है घन कोण। घन कोण इसका मात्रक होता है स्टेरेडियन। और आपको पता है आवृत्ति, आवृत्ति का मात्रक होता है जिसे फ्रीक्वेंसी कहते हैं प्रति सेकंड। प्रति सेकंड जो होता है ना, इसी को कहते हैं हर्ट्स। हर्ट्स बोलते हैं इसे, एच जेड से डिनोट करते हैं। हर्ट्स जो है इसका मात्रक होता है हर्ट्स। हर्ट्स ये साइंटिस्ट के ऊपर लिखा गया रखा गया है। हर्ट्स आवृत्ति का मात्रक होता है और ये समय का उल्टा होता है। तो इतने मात्रक हमने आपको बताए, जिसमें हमने मूल मात्रक, व्युत्पन्न मात्रक, प्रकाश वर्ष और समतल कोण, घन कोण और आवृत्ति के मात्रक बताए। तो इस तरीके से भौतिक विज्ञान लूसेंट का जो पहला चैप्टर है आपका मात्रक, वो यहाँ पर पूरा होता है।